बॉलिवूट की कल फिल्म बॉर्ड़ की सक्सस के बाद अब बॉर्डर 2 की तयारी हो ठुकी है 1997 में रिलीज हुई सनी देवल स्टार आल टाइम बलोग बॉस्टर फिल्म बॉर्डर के सीक्वल के अनौंस्मेंट हो गई है खुद सनी ने फिल्म का अनाउंस्मेंट वीडियो सोचल मीडिया पर शेयर किया इस अनाउंस्मेंट वीडियो में फिल्म से जुड़ा कोई वीजुल नहीं है सिर्फ बैक्ग्राउंड में सनी देवल की आवाज सुनाई देती है वो कहते हैं 27 साल पहले एक फौजी ने वादा किया था कि वो वापस आएगा उसी वादे को पूरा करने हिंदुस्तान की मिट्टी को अपना सलाम कहने आ रहा है फिर से इसके साथ ही फिल्म का गाना संदे से आते हैं बज़ रहा है और इसी के साथ लोगों में इसका एक अलग ही बज नज पूरा करने आ रहा है उन्होंने लिखा एक फौजी अपने 27 साल पुराने बादे को पूरा करने आ रहा है फिर से इंडिया की सबसे बड़ी वार फिल्म बॉर्डर 2 वार्फ्रेंट पर सनी देवल की पिछले फिल्म गदर 2 थी जो बॉक्स आफिस पर सूपर हिट रही है 691 करोड रुपे के वर्ल्ड वाइड कलेक्शन के साथ ही ये फिल्म 2023 की चोहती सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म थी इसी फिल्म की रिलीस के बाद से ही उनका करियर फिर से रिवाइव हो चुका है लगता है सनी देवल की गदर 2 की हूज सक्सेस के बाद बॉर्डर फिल्म के प्रोड्यूस को लगने लगा होगा कि सनी देवल के फिल्म बॉर्डर का भी सीक्वल बनाना चाहिए क्योंकि कुछ समय पहले ही फिल्म के ली डाक्टर सनी देवल ने एक इंटर्व्यू में बताया था कि बॉर्डर 2 को पहले 2015 में बनाया जा रहा है उन्होंने कहा कि मैंने खुद सुना है कि बॉर्डर 2 बन रही है हम उसे बहुत पहले 2015 में शुरू करने वाले थे लेकिन फिर मेरी फिल्म में फ्लॉप होने लगी और लोग वो फिल्म बनाने से डर गए जब सब फिल्म बनाना चाहते थे लंबे समय से बड़े परदे पर वैसे भी देजभक्ती को लेकर फिल्में लगातार बन रही है वॉक्स ओफिस पर धमाल भी कर रही है चाहे वो उरी हो शेर्शा, सैम बहादुर, राजी या फाइटर जैसी कई फिल्म है अब बॉर्डर 2 के भी सूपर हिट होने की उमीद हो सकती फिल्म बॉर्डर 1997 में रिलीज हुई थी और 10 करोड में बनी इस फिल्म ने 66 करोड रुपे का कलेक्शन किया था शारुक स्टारर दिल तो पागल है के बाद ये फिल्म उस साल की दूसरी सबसे बड़ी फिल्म थी इस मल्टी स्टारर फिल्म में सानी देवल के अलावा जैकी श्रॉफ, सुनील शेटी, अक्षै खना, पूझा भट, राखी तब्बू जैसे तमाम बड़े स्टार्स थे बॉर्डर फिल्म को पहले जेपी दत्ता ने प्रोड्यूस और डिरेक्ट दोनों किया था प्रीपी दत्ता निदी दत्ता और भूचंड कुमार बॉर्डर टू को प्रिडूस कर रहे हैं जिसका डिरेक्ट्चिन अनुराख सिंग करेंगे इस फिल्म को लेकर अब तक खबरों में जो भी बताया गया है तो लग रहा है कि इस फिल्म की जी तोड़ के तयारी चल रही उनके साथ साथ आयुषमान खुराना भी लीड रोल निभा सकते हैं